जय माता दी। आज बात करेंगे बीज मंत्रों की। जी हाँ, Lakshmi sadhna, लक्ष्मी प्राप्ति के जो विभिन्न विभिन्न बीज मंत्र होते हैं उनकी साधनाओं की। ऐसे तो Lakshmi sadhna जो है अनंत है। किसी भी साधक को एक जानकार गुरु से Lakshmi sadhna को समझकर उसकी दीक्षा लेकर साधना करनी चाहिए। लेकिन कभी-कभी जानकार जो होते हैं गुरु के अभाव में, जहाँ गुरु नहीं होते हैं, व्यक्ति स्वयं ही साधना करने का निर्णय कर लेता है। तो ऐसे में लक्ष्मी जो है उनके अलग-अलग मंत्र हैं, लेकिन सभी मंत्रों का ज़्यादा संख्या में जाप करना इतना तो संभव नहीं हो पाता है, इसलिए जो बीज मंत्र हैं उनका चुनाव किया जाता है। तो उन बीज मंत्रों का जो संख्या है जाप करने की वो है 11 लाख। तो 1.1 मिलियन जिसको कहते हैं, 11 लाख की संख्या में जाप किया जाता है बीज मंत्र, जिसको एकाक्षरी सिंगल वर्ड भी कहते हैं। अब हर व्यक्ति का एक प्रकार का काम सेम नहीं होता है, वो अलग-अलग काम करते हैं। तो लक्ष्मी भी जो है अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग कारणों से उनके पास आती है, अलग-अलग रास्ते से आती है। तो इसलिए जो सही बीज मंत्र है उसका चयन बहुत आवश्यक है, ताकि वो जिस तरीके का काम करता है उसे उसी तरीके से उसकी लक्ष्मी जो है आती रहे, रास्ता बनता रहे। तो जो पहला लक्ष्मी का बीज मंत्र है वो है श्रीम। तो देवी लक्ष्मी का ये जो बीज मंत्र है ये सबसे ज़्यादा प्रचलित है और हर व्यक्ति, चाहे वह गृहस्थ हो, सन्यासी हो, सभी लोगों को इस बीज की आवश्यकता जरूर पड़ती है और सबने साधा भी है। यह बीज मंत्र जो है आपको लक्ष्मी प्रदान करने में सहायता देता है, चाहे वो किसी भी तरीके से हो। पैसा आपके पास ला देती है। ये जो श्री बीज मंत्र है ये पैसा ला के देता है आपको ना। तो आप इसको पश्चिम की तरफ मुंह करके स्फटिक की माला से इसका 11 लाख का जाप कीजिए। लाल आसन रहेगा और लाल कपड़े रहेंगे। अब दूसरा जो बीज आता है वो आता है ह्रीम। यह देवी जो लक्ष्मी है उनका दूसरा बीज मंत्र है। तो बहुत सारे लोगों के पास पैसे तो होते हैं लेकिन वो उसे भोग नहीं पाते हैं। मतलब पैसा तो आता है लेकिन उसको यूटिलाइज नहीं कर पाते, उसको एंजॉय नहीं कर पाते हैं। तो ये जो बीज मंत्र है ये लक्ष्मी के साथ ऐश्वर्य और अपार धन संपत्ति जो है जिसको आप भोग सकें वो इस बीज मंत्र से मिलती हैं। तो इसे माया बीज भी कहते हैं। तो क्या होता है, आप कुछ भी खरीदते हैं, आपके पास तो होता है लेकिन आप उसको एंजॉय नहीं कर पा रहे, यूज़ नहीं कर पा रहे, तो इस बीज मंत्र से आपको वो बेनिफिट्स मिलने शुरू हो जाते हैं। तो इसके लिए जो है आपको लाल मूंगे की माला चाहिए, आपका फेस जो है उत्तर की तरफ होना चाहिए और वही लाल कपड़े, लाल आसन, 11 लाख का इसका जाप होगा। तीसरा जो बीज मंत्र है वो है स्त्रिम। यह महाविद्या तारा का बीज मंत्र है, लेकिन इसकी जो, जो बिजनेसमैन है, खासकर जो व्यापारी वर्ग होता है, उनके लिए ये बीज मंत्र बहुत अलग-अलग तरीके से अवसर प्रताप कर, प्राप्त कराता है कि मतलब आपके बिजनेस चले अच्छे से, रास्ते खुलते रहें, कहीं ना कहीं से आपको अच्छी इनकम आती रहे, ऑर्डर्स आते रहें। तो जो नौकरी वाले जो हैं, जो, जो काम करते हैं, उन सब के लिए बीज मंत्र बहुत ही ज़्यादा जो है उत्तर बेस्ट है। इसका भी जो है उत्तर की तरफ मुंह रहेगा, मूंगे की माला रहेगी या लाल चंदन की माला भी चल सकती है इसमें। आसन और कपड़े लाल रहेंगे, वही सेम ग्यारह माला, ग्यारह लाख जाप होगा। अगला मंत्र है त्रिम। ये माँ कामाख्या का बीज है।
तो इससे मन की इच्छा और कामनाओं की पूर्ति होती है जो लक्ष्मी से रिलेटेड होती हैं। तो जैसे आपको कहीं विदेश में जाना है या कोई भी चीज़ है तो वो, और कोई भी जो आपकी इच्छाएँ हैं जो पैसे से रिलेटेड हो, कुछ भी हो, तो वो इससे पूरी हो जाती हैं। तो इसके लिए जो है आपका रास्ते खुलते जाएंगे, कम income of source of income खुल जाएगा। तो इसका भी सेम है, आपको इसको लाल मूंगे की माला पे करना है, लेकिन इसमें जो मुंह होगा वो आपका पूर्व दिशा की ओर होगा। सेम टोटल ग्यारह लाख का जाप रहेगा। अगला जो बीज है वो है एम। यह सरस्वती का बीज मंत्र है। जैसे सेल्स के, मार्केटिंग के लोग हो गए, कस्टमर केयर के लोग हो गए, कि उनकी जबान जीवा जो वो बोलें ताकि लोग उनको सुने माने। तो इससे जो ये बीज मंत्र करते हैं, तो जो ये फील्ड के लोग हैं वो ये बीज मंत्र करेंगे तो उनको इससे बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। स्फटिक की माला से करना है और या तुलसी की माला भी कर सकते हैं आप। सेम ग्यारह लाख का रहेगा और दिशा जो है पूर्व रहेगी फिर से। अगला बीज मंत्र है क्लिम। ये कृष्ण, कामदेव, कालरात्रि, ये सबका बीज मंत्र है। ये उन व्यक्तियों को करना चाहिए जिनके व्यक्तित्व से उन्हें पैसा मिलता है, जैसे कोई अभिनेता हो गया या जो भाषण देते हैं, कोई भी जो लीडिंग लीडर्स हैं उनके हिसाब से। तो जो मार्केटिंग मार्केटिंग वाले भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें दिशा जो है आपकी दक्षिण रहेगी। इसमें नीले हकीक की अगर आप माला यूज़ करें तो बहुत बेटर रहेगा। सेम टोटल ग्यारह लाख का जाप रहेगा। अगला बीज है हुम। यह देवी चंडी का कह सकते हैं, या वैसे तो ये छिन्न मस्तिका का बीज है, लेकिन इनको चंडिका का बीज भी माना जाता है। तो इसको जो करता है ये आपका एक तो नेगेटिव, जो नेगेटिविटी होती है उसको डिस्ट्रॉय करता है, और वशीकरण बीज भी माना जाता है इसको, कि उन लोगों को आपके वश में भी करता है। तो इसको करने वाला जो होता है वो तमोगुण प्रधान बीज है, क्योंकि ये तो जब इसको आप कर रहे हो तो हाँ, इसको करने से आपको क्रोध जरूर आ सकता है। जस्ट थोड़े टाइम में जब आप इसको साधना कर रहे होंगे तो उस टाइम पे हो सकता है आपको क्रोध आए, लेकिन ये बीज जो है बहुत ज़्यादा अच्छा फल देता है। तो इसको दक्षिण की तरफ मुंह करके सेम ग्यारह लाख करना है। तो अगर काले हकीक की माला हो तो बहुत उत्तम रहेगा इसके लिए। तो ये जितने भी बीज हैं ये सारे आपको लक्ष्मी देते हैं। ग्यारह लाख का मिनिमम जाप कीजिए। छोटा सा बीज है, बहुत छोटे कम टाइम में आप इसको साध सकते हैं, क्योंकि बिना बीज के कोई पौधा नहीं बनता। कोई भी मंत्र है देखिए, वो सारे मंत्र बीज प्रधान होते हैं, बीज ही होते हैं उनके अंदर, और साथ में वो जो शक्ति जिसका आप कर रहे हो शक्ति को डाला जाता है। तो बीज करने से भी आप वही सब फायदे ले सकते हैं जो एक पूरा मंत्र आपको देता है। तो जो भी को, किसी को भी दीक्षा चाहिए, दीक्षा लेनी हो गुरु गुरु दीक्षा के लिए, या कोई और भी क्वेश्चन या क्वेरीज हो तो हमारा व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। जय माता दी।